प्रिय मित्रों, मैं Dr. Satyavir Singh हूँ। आज हम प्राचीन काल में गुरु की अवधारणा, उनकी भूमिका एवं दायित्वों के बारे में जानेंगे। साथ ही यह जानने का भी प्रयास करेंगे कि प्राचीन काल में गुरुओं को अत्यधिक सम्मान दिए जाने के क्या-क्या कारण हो सकते हैं। यह भी जानेंगे कि वर्तमान शिक्षक तथा प्राचीन काल के गुरु में क्या अंतर है। भारतीय संस्कृति विश्व की सबसे पुरानी संस्कृतियों में से एक है। किसी भी सभ्यता का सांस्कृतिक भाव तथा आदर्श उस राष्ट्र द्वारा अनुसरित शैक्षिक संस्थाओं के द्वारा प्रतिबिंबित होता है। वास्तव में एक सभ्य समाज में विद्यालय संस्था तथा शैक्षिक प्रक्रिया का आरंभ उस समाज तथा संस्कृति के निर्माण, विकास तथा उसे संपोषित करने के उद्देश्य से किया जाता है। भारतीय शिक्षा प्रणाली भारत की समृद्ध सांस्कृतिक परंपरा से जुड़ी हुई है। बहुत सी कमियों के बावजूद यह सामाजिक पुनर्निर्माण तथा विकास का एक सशक्त साधन रहा है। प्राचीन काल में शिक्षा को स्व उन्नयन या जीवन पर्यंत चलने वाले निरंतर प्रक्रिया समझा जाता था तथा विद्यार्थियों के शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक तथा आध्यात्मिक क्षमताओं को सुव्यवस्थित तथा क्रमिक विकास का स्रोत समझा जाता था, जिससे वे एक जिम्मेदार नागरिक के रूप में जीवन यापन कर सकें एवं वर्तमान तथा भविष्य में उन्नति कर सकें। प्राचीन भारत में तीन प्रकार की शिक्षा संस्थाएँ थीं। पहली गुरुकुल, जहाँ विद्यार्थी आश्रम में गुरु के साथ रहकर विद्या अध्ययन करते थे। दूसरी परिषद, जहाँ विशेषज्ञों द्वारा शिक्षा दी जाती थी। तीसरी तपस्थली, जहाँ बड़े-बड़े सम्मेलन होते थे और सभाओं तथा प्रवचनों से ज्ञान अर्जन होता था। नैमिषारण्य ऐसा ही एक स्थान था। गुरुकुल का शाब्दिक अर्थ है गुरु का परिवार अथवा गुरु का वंश। गुरुकुल बस्तियों से थोड़ा दूर होते थे। एक निश्चित अध्ययन अवधि के लिए विद्यार्थी को गुरु के साथ गुरुकुल में रहना पड़ता था। प्रत्येक विद्यार्थी, चाहे वह निर्धन हो अथवा धनवान या किसी उच्च घराने से संबंध रखता हो, सभी को एक साथ रहना पड़ता था। सभी के साथ एक जैसा निष्पक्ष व्यवहार किया जाता था।
गुरुकुल में शिक्षा बिल्कुल निःशुल्क थी, परंतु गुरुकुल को चलाने के लिए सभी को भिक्षा मांगनी पड़ती थी, जिससे उनमें विनम्रता तथा विद्यार्थी के रूप में उनकी सहायता करने के लिए समाज के प्रति कृतज्ञता जैसे गुणों का विकास होता था। इससे जातिक्रम परंपरा को कम करने में सहायता भी मिलती थी, क्योंकि गुरुकुल में सभी विद्यार्थियों को समान समझा जाता था। गुरु गुरुकुल का मुखिया होता था, जो सभी विद्यार्थियों के लिए पिता समान, माता-पिता या संरक्षक के समान व्यवहार करता था। वह विद्यार्थियों को उनसे बिना किसी अपेक्षा के शिक्षा प्रदान करता था। गुरु के लिए शुल्क लेना वर्जित था। विद्यादान उसकी दृष्टि में सर्वोत्तम दान समझा जाता था और ज्ञान के बेचने का विचार निंदनीय समझा जाता था। गुरुकुल चलाने के लिए राजाओं, परोपकारी व्यक्ति तथा समाज के धनाढ्य वर्ग दान देते थे। गुरु दक्षिणा से भी कुछ सहायता मिल जाती थी, जो विद्यार्थी अपनी शिक्षा प्राप्ति के अंत में गुरुकुल छोड़ते समय गुरुकुल को अपनी श्रद्धा से देते थे। इतना ही गुरुकुल चलाने के लिए पर्याप्त समझा जाता था, क्योंकि गुरुकुल में रहने वाला प्रत्येक व्यक्ति संयम तथा तप का जीवन व्यतीत करता था। गुरु के रूप में केवल उसी व्यक्ति की पहचान, नियुक्ति तथा आदर होता था जो वास्तव में एक विद्वान, एक उत्कृष्ट विशेषज्ञ तथा आध्यात्मिक रूप से प्रबुद्ध व्यक्ति समझा जाता था। जैसा आप जानते हैं कि भारत में बहुत पुरानी गुरु शिष्य परंपरा रही है। गुरु को उसकी स्वार्थ रहित सेवा के लिए समाज में सबसे ऊंचा स्थान दिया जाता था और यहाँ तक कि राजा भी गुरु का सम्मान करते थे। गुरु को माता-पिता से भी बढ़कर माना जाता था तथा एक गुरु का दर्जा देवताओं से भी बढ़कर था। गुरु शिष्य की यह परंपरा ज्ञान के किसी भी क्षेत्र में हो सकती है, जैसे अध्यात्म, संगीत, कला, वेदाध्ययन, वास्तु आदि। भारतीय संस्कृति में गुरु का बहुत महत्व है। कहीं गुरु को ब्रह्मा, कहीं विष्णु, कहीं महेश कहा गया है तो कहीं गोविंद। अज्ञान को नष्ट करने वाला जो ब्रह्म रूप प्रकाश है वह गुरु है। भारतीय संस्कृति में गुरु को अत्यधिक सम्मानित स्थान प्राप्त है।
भारतीय इतिहास में गुरु की भूमिका समाज को सुधार की ओर ले जाने वाले मार्गदर्शक के रूप में होने के साथ साथ क्रांति को दिशा दिखाने वाली भी रही है। भारतीय संस्कृति में गुरु का स्थान ईश्वर से भी ऊपर माना गया है। शास्त्रों में कहा गया है, गुरुर् ब्रह्मा, गुरुर् विष्णु, गुरुर् देवो महेश्वर है गुरुर् साक्षात परब्रह्म है, तस्मै श्री गुरुवे नमः। गुरु को हृदय, मस्तिष्क, हाथ अर्थात थ्री एच, आध्यात्मिकता, ज्ञान तथा विद्वत्ता के अच्छे गुणों का प्रतीक समझा जाता था। एक सही गुरु अपने जीवन के अंतिम क्षणों तक एक विद्यार्थी होता था। वह सदैव सीखने का प्रयास करता था। प्राचीन काल में गुरु और शिष्य के संबंधों का आधार था गुरु का ज्ञान, उसकी मौलिकता और नैतिक बल, उनका शिष्यों के प्रति स्नेह भाव तथा ज्ञान बांटने का निस्वार्थ भाव। साथ ही शिष्यों में होती थी गुरु के प्रति पूर्ण श्रद्धा, गुरु की क्षमता में पूर्ण विश्वास तथा गुरु के प्रति पूर्ण समर्पण एवं आज्ञाकारिता। अनुशासन शिष्य का सबसे महत्वपूर्ण गुण माना गया है। गुरु अपने ज्ञान, अपनी मौलिकता, नैतिक बल, शिष्यों के प्रति स्नेह भाव तथा ज्ञान बांटने के निस्वार्थ भाव के कारण ही सम्मानित किया जाता था। गुरु और शिष्य के बीच केवल शाब्दिक ज्ञान का ही आदान प्रदान नहीं होता था, बल्कि गुरु अपने शिष्य के संरक्षक के रूप में भी कार्य करता था। उसका उद्देश्य रहता था कि गुरु उसका कभी अहित सोच भी नहीं सकते। यही विश्वास गुरु के प्रति उसकी अगाध श्रद्धा और समर्पण का कारण रहा है। प्राचीन काल के गुरु अपने आप में एक संपूर्ण संस्था के समान होते थे, जो अपनी विद्वता तथा बलिदान के लिए जाने जाते थे। भारत में ऐसे गुरु के प्रति सारी दुनिया के विद्यार्थी आकर्षित होते थे और भारत में विद्या ग्रहण करने आते थे। जब विद्यार्थियों की संख्या अधिक हो जाती थी तो गुरु अपने पुराने वरिष्ठ तथा प्रतिभाशाली शिष्यों को अध्यापन अधिगम प्रक्रिया में सम्मिलित कर लेते थे। इससे अध्यापक को उसके कार्य में आवश्यक सहायता मिल जाती थी तथा उन पुराने विद्यार्थियों के लिए गुरु के प्रत्येक पर्यवेक्षण में अध्यापन के प्रशिक्षण का अवसर प्राप्त हो जाता था, जो अध्यापक बनने के इच्छुक होते थे।
मॉनिटर प्रणाली वास्तव में प्राचीन भारतीय शिक्षा का ही योगदान है, जिसके अंतर्गत वरिष्ठ विद्यार्थी जो या तो गुरुपुत्र होते थे अथवा कोई योग्य वरिष्ठ विद्यार्थी छोटी कक्षा के विद्यार्थियों को पढ़ाते थे। गुरु की भूमिका तथा उसके दायित्व। प्राचीन काल में गुरु को विभिन्न प्रकार की भूमिकाओं का निर्वहन करना पड़ता था। वह विद्यार्थियों के लिए माता-पिता की, अध्यापक की, एक विद्वान की, एक धर्म प्रचारक की तथा एक मित्र, एक दार्शनिक तथा पथ प्रदर्शक की भूमिका निभाता था। गुरु विद्यार्थियों की आवश्यकताओं की व्यक्तिगत रूप से देखभाल करता था। यह देखना भी गुरु का ही कर्तव्य था कि विद्यार्थी विकास कर रहा है और गुरु तथा स्वयं की संतुष्टि से प्रगति कर रहा है। अध्यापक और शिष्य में पिता और पुत्र की तरह अत्यंत गहन आंतरिक संबंध होता था। इस संबंध की उपनिषद में भली भांति व्याख्या की गई है। उपनिषद का शाब्दिक अर्थ है निकट बैठना। सीखने वाला गुरु के चरणों में बैठकर विद्यार्जन करता था। अध्यापन विधि गुरु और शिष्य के बीच मौखिक संवाद के रूप में होती थी। इसके अतिरिक्त व्याख्यान, प्रवचन, वाद विवाद तथा विवेचना, सस्वर पठन तथा पुनरावृत्ति विद्यार्थी की दैनिक नित्य क्रिया के अंग थे। मूल्यांकन सतत तथा व्यापक रूप से होता था, जिसे गुरु संचालित करता था। औपचारिक रूप से कोई परीक्षा नहीं होती थी, कोई डिग्री या प्रमाण पत्र नहीं दिए जाते थे। केवल दीक्षांत समारोह के समय गुरु यह घोषणा करता था कि किस विद्यार्थी ने परीक्षा पास कर ली है। गुरु उस अहर विद्यार्थी को एक विद्वत मंडली के सम्मुख प्रस्तुत करता था, जो उससे विभिन्न प्रकार के प्रश्न पूछ सकते थे। शिक्षा पूर्ण हो जाने पर गुरु शिष्य की परीक्षा लेता, दीक्षा देता और समापवर्तन संस्कार संपन्न कर उसे अपने परिवार को भेजता था। शिष्यगण चलते समय अपनी क्षमता के अनुसार गुरु को दक्षिणा देते, किंतु गरीब विद्यार्थी उससे मुक्त भी कर दिए जाते थे। अध्ययन काल में विद्यार्थी की स्वायत्तता को सम्मान दिया जाता था। विद्यार्थी अपना गुरु तथा विषय चुनने में स्वतंत्र था। यद्यपि यह गुरु का विशेषाधिकार माना जाता था कि वह किस विद्यार्थी को किस विशेष क्षेत्र में अपने शिष्य के रूप में स्वीकार करे या नहीं।
विद्यार्थी को वाद विवाद के लिए कहा जाता था ताकि वह अपनी योग्यता सिद्ध कर सके। इसमें प्राप्त सफलता के पश्चात विद्यार्थी विषय विशेष में अपने पांडित्य के लिए जाना जाता था और उसे एक विद्वान व्यक्ति के रूप में स्वीकार कर लिया जाता था। बौद्ध काल में मठों और मंदिरों में उच्च शिक्षा केंद्रों के रूप में शैक्षिक संस्थाओं को औपचारिक रूप से स्थापित किया गया। ये आवासीय विश्वविद्यालय थे जहां गुरुओं और विद्यार्थियों के समूह ज्ञान की खोज में साथ-साथ रहते तथा काम करते थे। वे अपने आप को ज्ञान के सर्जन, संरक्षण तथा प्रसारण में व्यस्त रखते थे, जो आज के विश्वविद्यालयों के तीन प्रकारों अध्यापन, शोध तथा प्रसारण के समान हैं। गुरुकुल में प्रवेश प्रवेश परीक्षाओं के माध्यम से होते थे। ये परीक्षाएं अत्यंत कठिन होती थी और उच्च शिक्षा के जाने माने केंद्रों तक्षशिला, नालंदा, विक्रमशिला, वल्लभी, नाडिया, कांची, बनारस इत्यादि स्थानों पर आयोजित की जाती थी। इन केंद्रों पर पूरे भारत से तथा विदेशों से भी विद्यार्थी आते थे। गुरुकुलों की यह विशेषता थी कि इनमें शिक्षा व्यक्तिगत आधार पर दी जाती थी, एक संस्था के रूप में नहीं। पाठशालाओं की भांति मध्यकालीन भारत में इस्लामी शिक्षा देने के लिए मस्जिदों में निम्न स्तर की शिक्षा के लिए मकतब तथा उच्च प्रारंभिक शिक्षा के लिए मदरसे स्थापित किए गए। यह इस्लामी शिक्षा जो कि पवित्र कुरान का भाग होता था, मुस्लिम बच्चों को मुल्लाओं तथा मौलवियों द्वारा दी जाती थी। यह व्यवस्था उस समय तक चलती रही जब तक भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी आई, जिसने बहुत सारे प्रदेशों पर नियंत्रक सत्ता के रूप में अपने आप को स्थापित किया। आइए अब जानते हैं कि वर्तमान शिक्षक और प्राचीन गुरु में क्या अंतर हो सकता है। वर्तमान शिक्षक एक निश्चित समय सीमा के लिए पढ़ाते हैं, परंतु गुरु दिन भर के 24 घंटों के लिए ज्ञान देते थे। वर्तमान शिक्षक शब्दों के माध्यम से पढ़ाते हैं, परंतु प्राचीन गुरु शब्दों से तथा शब्दों के परे ज्ञान देते थे।
वर्तमान शिक्षक विद्यार्थी के व्यक्तिगत जीवन से कोई सरोकार नहीं रखते हैं, परंतु प्राचीन गुरु शिष्य के जीवन के प्रत्येक क्षण का ध्यान रखते थे। वर्तमान में शिक्षक कुछ ही विषय पढ़ाते हैं, परंतु प्राचीन गुरु अध्यात्म शास्त्र का ज्ञान देते थे, जिसमें सभी विषय समाहित थे। प्रिय मित्रों, आज आपने जाना कि प्राचीन काल में आध्यात्मिकता, चरित्र निर्माण, संस्कृति का सर्जन, परिरक्षण तथा प्रसारण शिक्षा के उद्देश्यों में सम्मिलित थे। उस समय शिक्षा गुरुकुल पद्धति में दी जाती थी। ये गुरुकुल रहने के स्थानों से थोड़ा दूर स्थापित थे। गुरु की दृष्टि में सभी शिष्य समान होते थे, चाहे उनकी सामाजिक प्रतिष्ठा कैसी भी क्यों न हो। गुरु समाज में एक अति सम्माननीय व्यक्ति समझा जाता था। वह अपने विद्यार्थियों की शिक्षा का संरक्षक था। हमने साथ ही यह भी जाना कि अध्यापन प्राय मौखिक रूप में चर्चाओं, वाद विवाद, वार्तालाप सुनकर दिया जाता था। मूल्यांकन भी मौखिक रूप में चर्चाओं, वाद विवाद और वार्तालाप के द्वारा ही किया जाता था। यह गुरुकुल प्रणाली मध्यकाल में भी कुछ परिवर्तनों के साथ चलती रही। गुरुकुल के अतिरिक्त मुस्लिम विद्यार्थियों के लिए मस्जिदों में मकतब तथा मदरसे खोले गए, जहां मुल्ला और मौलवी उन्हें पढ़ाते थे। आशा है कि आप इस जानकारी से लाभान्वित होंगे और प्राचीन काल में शिक्षक के समान सम्मान प्राप्त करने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।